ओम नमस्शिवाय, नमस्कार दोस्तों, आईए जानते है वर्ष 2022 में शनी ग्रह से कोन सी राशिया परिशान होगी? अगले वर्ष शनी कब कर रहे है राशी परिवर्तन और इस परिवर्तन से कींद राशियों पर पड़ेगा प्रभाव? कींद राशियों पर लगेंगी शनी की साड़े साती और कींद राशियों को झेलनी होगी शनी की ढईया की मार तो आईए जानते हैं। दोस्तो अगले वर्ष 2022 में मीन राशी पर साड़े साती प्रारंब होगी जबकि कर्क और उरुचिक राशी पर शनी की ढईया प्रारंब होगी साथ ही अगले वर्ष धनु राशी से साड़े साती हटेगी और तुला राशी एव मिथुन राशी वालों को शनी की धाया से मुक्ती मिलेगी वर्टमान में शनी ग्रह के मकर राशी में रहने के कारण वर्ष 2021 में धनु मकर और कुम्भ इन तीन राशियों पर साल 2021 ने शनी की साड़े साती चल रही है जबकि मिथुन और तुला राशी पर धाया चल रही है अगले वर्ष अर्थात 29 अप्रेल 2022 को शनी मकर से निकल कर जब कुम्भ राशी में भ्रमन करेंगे तब मीन, कुम्भ और मकर राशी पर शनी की साड़े साती तथा कर्क और रुचिक राशी पर शनी की धाया लगेगी यानी वर्ष 2022 में मीन, कुम्भ और मकर राशी को साड़े साती रहेगी जबकी कर्क और रुचिक राशी पर शनी की धाया लगेगी 29 मार्च 2025 को शनी मीन राशी में गोचर करेंगे जिससे सीह और धनु राशी वालों पर शनी धाया शुरू होगी इस दोरान कुम्भ, मेश और मिन राशी वालों पर शनी की धाया रहेगी मकर राशी वाले शनी धाया से मुक्तिपा जाएंगे वर्तमान में शनी ग्रह के मकर राशी में रहने के कारण वर्ष 2021 में धनु, मकर और कुम्भ इन तीन राशियों पर साल 2021 में सनी की साड़े साती चल रही है जबकि मिथुन और तुला पर धैया चल रही है 29 अप्रेल 2022 को इने धैया से मुक्ति मिलेगी 17 जन्वरी 2023 से शनी के मार्गी होने पर तुला और मिथुन राशी से पूरी तर धैया का प्रभाव खत्म हो जाएगा तुला राशी पर शनी की धैया 24 जन्वरी 2020 से चल रही है शनी ग्रह अगले वर्ष 29 अप्रेल 2022 को मकर राशी को छोड़ कर कुम्भ राशी में आ जाएंगे तब धनु राशी वालों को शनी की साड़े साती से रहत मिलेगी परंतु 12 जुलाई 2022 को शनी वक्री होकर फीर से मकर राशी में प्रवेश करेंगे इसके बाद तब 17 जन्वरी 2023 को धनु राशी वालों को शनी की साड़े साती से पूरी तरह से मुक्ति मिल जाएगी और मिथुन राशी वालों को धैया से मुक्ति मिलेगी मकर राशी वालों पर 16 जन्वरी 207 से शुरू हुई थी यह 29 मार्च 2025 को समाप्ठोगी कुम्भ राशी वालों पर 16 जन्वरी 2020 से शुरू हुई थी इससे मुक्ति 3 जून 2027 को मिलेगी परंतु शनी की महादशा से कुम्भ राशी वालों को 23 फरवरी 2028 को शनी के मार्गी होने पर छुटकारा मिलेगा यानि कुम्भराशी वालों को 23 फरवरी 2028 को 6,5 से निजाद मिलेगी धन्यवाद